आज की क्लास में हम पढ़ेंगे बीमा कैसे निकालते हैं ना। बीमा के बारे में पढ़ेंगे। बीमा जो होती है इसको हम DIMENSION बोलते हैं वैसे ना। तो जैसे हमारे पास कोई भी फार्मूला होता है तो बीमा की सहायता से हम पता कर सकते हैं कि फार्मूला सही है या नहीं है, है ना। किसी फार्मूले की जांच भी हम इस बीमा के माध्यम से कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं बीमाएँ होती क्या हैं, है ना। और बीमा की एक प्रकार से परिभाषा हम देख लेते हैं। तो बीमा की जो परिभाषा मैंने लिखा है, किसी भौतिक राशि की बीमाएँ उन घातों को कहते हैं, यानी घातांक जो होता है ना, जिन्हें उस राशि को व्यक्त करने के मूल राशियों पर क्या होता है, पर लिखना होता है। तो इसमें क्या कह रहा है, मूल राशि। तो मूल राशियाँ कितनी होती हैं?
सात।
सात होती हैं मूल राशियाँ। कितनी होती हैं?
सात।
इनके नेम बताइए बेटा, नेम बताइए,
भौतिक राशि मूल राशि
भौतिक राशि का नाम बताइए।
लंबाई
लंबाई होती है, ठीक।
और द्रव्यमान
द्रव्यमान होता है,
और पदार्थ की मात्रा
पदार्थ की मात्रा,
और ज्योति
पदार्थ की मात्रा और बताइए,
और ज्योति
ताप, समय, है ना।
ताप समय
तो ये क्या होती है, भौतिक राशियाँ होती हैं ना। अब देखिए मैं इसको इरेज कर रहा हूँ, आपको बताता हूँ मैं, ठीक है। सबसे पहले हम सपोज that मान लिया जाए मेरे पास ये क्या है, क्या है, ये आयत है ना, ये क्या है, आयत है।
आयत
इस आयत का ये इसकी क्या है, इसकी लंबाई है, और ये क्या है, इसकी चौड़ाई है, ठीक है।
चौड़ाई
लंबाई मतलब लंबाई को हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, एल से रिप्रेजेंट करते हैं।
एल
चौड़ाई को भी हम एल से करेंगे, चौड़ाई को भी हम मीटर में लिखेंगे तो, तो एक प्रकार की है क्या, अगर किसी में ऊंचाई आ जाती है तो भी हम उसे किससे रिप्रेजेंट करेंगे,
एल एल
एल से रिप्रेजेंट करेंगे, है ना। समझ में आएगा ना, एल से करेंगे। और समय को किससे रिप्रेजेंट करते हैं, अगर समय आएगा तो टी से।
T टी
द्रव्यमान अगर आ गया तब
द्रव्यमान तो द्रव्यमान को हम एम
एम से करेंगे, कैपिटल एम से लिखते हैं। किससे लिखते हैं?
एम
अगर ताप आ गया तब
के
नहीं, ताप को
केल्विन के
बीमा के फॉर्म में हम इसको
सर के लिखा आपने।
इस तरीके से लिखेंगे ना, ठीक है। ताप को तो वैसे इसका मात्रा तो क्या होता है केल्विन, ठीक है। इस तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे। अब हमें सपोज देखना है इस आयत का निकालना है,
आयत
क्षेत्रफल निकालना है। आयत का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है?
लंबाई गुणा चौड़ाई।
लंबाई गुणा चौड़ाई, ठीक है।
चौड़ाई।
लंबाई को हम अगर बीमा के फॉर्म में लिखें तो एल, तो चौड़ाई को भी एल, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, एल की पावर टू, और इसकी, इसके क्षेत्रफल की बीमा क्या हो जाएगी,
एल स्क्वायर।
एल स्क्वायर हो जाएगा। और बीमा को जो होता है, जब हम बीमा लिखते हैं तो उसको बड़े बड़े वाले मतलब ब्रैकेट के अंदर लिखते हैं, इस तरीके से लिखेंगे। समझ में आ गया ना? इतना समझ में आ गया होगा आपको, ठीक हो गया।
हाँ।
अब सपोज that किसी का आयतन निकालना होता है, क्या निकालना होता है?
आयतन।
तो आयतन बराबर मैं लिखता हूँ सपोज that
लंबाई गुणा चौड़ाई।
लंबाई गुणा क्या होगा, चौड़ाई गुणा क्या होगा, ऊंचाई।
गुणा चौड़ाई। चौड़ाई गुणा ऊंचाई।
तो लंबाई को एल से लिखेंगे, चौड़ाई को भी एल से लिखेंगे, ऊंचाई को एल से।
एल एल
तो क्या बीमा क्या बन जाएगी इसकी, एल क्यूब बन गया।
एल क्यूब
और इसको इस बड़े बड़े ब्रैकेट के अंदर इस तरीके से लिखेंगे।
लिख देंगे।
समझ में आ गया ना?
हाँ।
क्षेत्रफल आ गया, आयतन हो गया। अब विस्थापन है सपोज हमारे पास, क्या है, विस्थापन है।
विस्थापन।
विस्थापन क्या होता है? विस्थापन डिस्प्लेसमेंट बोलते हैं इसे। क्या बोलते हैं?
डिस्प्लेसमेंट
डिस्प्लेसमेंट बोलते हैं। बताइए डिस्प्लेसमेंट क्या होता है? डिस्प्लेसमेंट क्या होता है बताइए?
डिस्प्लेसमेंट
विस्थापन क्या होता है? प्रारंभिक बिंदु से, प्रारंभिक बिंदु से,
अरे थ्योरी बतानी है सर। अंतिम बिंदु
प्रारंभिक बिंदु से लेकर
अंतिम बिंदु के
अंतिम बिंदु के बीच की दूरी से अंतिम बिंदु की दूरी क्या कहलाती है?
विस्थापन के बीच की दूरी।
हाँ, बिंदु के बीच की दूरी क्या कहलाती है?
बीच की विस्थापन।
हाँ, यानी कि दूरी, दूरी किसमें रिप्रेजेंट करेंगे हम? दूरी को लंबाई में ना, यानी कि मीटर में। तो विस्थापन को अगर हम लिखना चाहेंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगी, किसमें लिखेंगे इसको? विस्थापन को भी हम एल में लिखेंगे। किसमें लिखेंगे? एक प्रकार की दूरी तो है, दूरी लंबाई, लंबाई को हम मीटर में लिखेंगे, है ना, तो एल से रिप्रेजेंट करेंगे।
एल
किससे करेंगे?
एल
ठीक हो गया। समय को मैंने बताया किससे?
टी
टी से। अगर मेरे पास चाल आता है, चाल की मुझे क्या निकालनी है? बीमा निकालनी है। चाल बराबर क्या हो जाएगा?
दूरी गुणा समय
दूरी बट्टे समय हो जाएगा। चाल बराबर दूरी बट्टे समय, दूरी बट्टे क्या हो जाएगा?
समय
समय हो जाएगा। देखिए अब दूरी, दूरी को किससे लिखेंगे? एल से।
एल से टी
समय को टी नीचे है। देखिए अब टी की पावर यहाँ क्या है? वन है। अभी क्या है? वन है।
वन
जब टी की पावर यहाँ से ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा?
एल
एल टी की पावर ये हो जाएगा माइनस वन हो जाएगा।
एक
तो ये हमारे पास क्या आ गई?
चाल की
चाल की बीमा आ गई। किसकी आ गई?
चार
चाल की आ गई। अब हम निकाल दें किसकी?
वेग की। वेग, चाल के बाद मैं लिखता हूँ क्या?
वेग।
वेग। वेग बराबर क्या होता है बताइए?
विस्थापन बट्टे समय।
हाँ, वेग बराबर भी क्या होता है?
विस्थापन बट्टे समय।
विस्थापन बटे समय, शाबाश, विस्थापन बटे समय, है ना। अब बताइए विस्थापन की बीमा क्या होगी?
L
एल, समय की बीमा टी, तो बराबर क्या हो जाएगा?
T
L T minus one होगा ना, हाँ वन होगा।
T minus one
तो हमारे पास वेग की बीमा भी क्या आ गई?
L T minus one.
L T minus one आ गई। मैंने पहले ही बोला है बीमा को हमने बड़े ब्रैकेट के अंदर लिखना होता है, समझ में आ गया ना। अब देखिए वेग के बाद फिर देखिए नेक्स्ट क्या आता है, वेग बताइए। वेग के बाद मैं लिखता हूँ त्वरण, क्या लिखा मैंने?
त्वरण।
त्वरण, एक्सेलरेशन बोलते हैं। त्वरण बराबर क्या होता है?
वेग बट्टे
हाँ, वेग परिवर्तन बटे समय अंतराल होता है। वैसे मैंने वेग बटे समय लिख दिया, वेग परिवर्तन बटे समय अंतराल। अब मुझे ये बताइए वेग की बीमा क्या होती है?
L T minus one one
Good, L T minus one होता है। और समय की बीमा क्या होती है?
T
टी होती है। अब देखिए टी नीचे है ना, ये टी की पावर माइनस, ये यहाँ ऊपर जाएगा तब क्या हो जाएगी?
L T
L T minus two.
two
तो हमारे पास त्वरण की बीमा क्या आ गई?
L T minus two
हाँ त्वरण, तो त्वरण की बीमा हमारे पास आ गई, यहाँ मैं लिख देता हूँ एल टी माइनस टू।
two
त्वरण को किससे रिप्रेजेंट करते हैं? ए से। ए मतलब एक्सेलरेशन, ए मतलब एक्सेलरेशन ये हुआ, इसलिए इसको ए से रिप्रेजेंट करते हैं। समझ में आ गया ना।
हाँ सर।
तो त्वरण आ गया हमारे पास। अब आगे देखते हैं, बल की बीमा निकालता हूँ। किसकी निकालते हैं?
बल।
बल। बल। अब देखिए नेक्स्ट है बल। बल को किससे रिप्रेजेंट करते हैं?
द्रव्यमान गुणा
बल को फोर्स से रिप्रेजेंट करेंगे। फोर्स, फोर्स बराबर होता है क्या? एम इंटू ए।
ए
एम का मतलब द्रव्यमान, मास, ए का मतलब त्वरण।
त्वरण।
तो मैंने अभी बताया था आपको बल की बीमा एफ बराबर हो गया, हो जाएगा द्रव्यमान क्या हो जाएगा? एम, कैपिटल एम। ये क्या है? त्वरण। तो त्वरण की बीमा क्या होती है?
L T minus two
Good, into L T minus two. तो एफ बराबर क्या हो जाएगा? M L T minus two. तो बल की बीमा क्या होगी?
M L
M L T minus two.
two.
समझ में आया ना?
हाँ सर।
तो ये हमारे पास मैंने आपको बीमा कैसे निकालते हैं ये चीज़ बताई मैंने आपको। क्या बताई? बीमा कैसे निकालते हैं ये चीज़ मैंने आपको बताई। समझ में आ रहा ना? तो इस तरीके से सॉल्व करना है, ठीक है।
ये लो सर।